एक पोएट थे बहुत फेमस Grenville Kleiser, उन्होंने एक बार कहा था, when you feel like saying something, कि जब भी तुम्हारा मन करे कुछ कहने का, that you know you will regret, और तुम जानते हो कि उस चीज को कहने के बाद में तुम्हें अफसोस होगा कि मैंने ये क्यों कहा, और कीनली फील एन इंसल्ट, और तुम्हें इंसल्ट जैसा फील हो, not quite easy to forget, और तुम्हें वो चीज जो तुमसे कही गई है तुम्हें गुस्सा दिलाने के लिए वो तुम भूल ना सको, उसे भुलाना इतना आसान ना हो, नॉट क्वाइट इजी मतलब इतना आसान ना हो उस चीज़ को भुलाना। दैट्स द टाइम, तो ये वो टाइम है टू कर्ब रिसेंटमेंट, कि तुम्हें अपने आप को शांत रखना है, and maintain a mental peace, और अपने दिमाग में शांति बना के रखनी है ताकि तुम्हारा दिमाग इतना जल्दी किसी भी चीज़ को देखकर रिएक्ट ना करे, गुस्सा ना करे। For when your mind is tranquil, tranquil का मतलब है शांत। हमने डोवर बीच में भी पढ़ा है इस वर्ड का मतलब। ट्रैंक्विल का क्या मतलब होता है? शांत। जब तुम्हारा दिमाग शांत हो, all your ill thoughts simply cease. Cease का मतलब रुक जाना। तो तुम्हारे ये इल थॉट्स, गलत विचार जो हैं, अपने आप सिंपली रुक जाएंगे। It is easy to be angry, बहुत आसान होता है गुस्सा हो जाना, व्हेन डिफ्रॉडेड और डिफाइड, जब तुम्हारे साथ में फ्रॉड हुआ हो या फिर तुमसे झूठ बोला गया हो। To be peeved and disappointed if your wishes are denied, और जब आपके मन की कोई चीज़ नहीं होती तो आप बहुत डिसअपॉइंटेड हो जाते हो। ये बहुत ही कॉमन सी बात है, सब हो जाते हैं। बहुत ही जल्दी हमारे मन में इस तरह के थॉट्स आना, इस तरह के नेगेटिव इमोशंस आना बहुत आम बात होती है। But to win a worthwhile battle, लेकिन अगर तुम्हें एक जंग जीतनी है, वर्थवाइल बैटल जीतनी है, ओवर सेल्फिशनेस, तुम्हारी सेल्फिशनेस के ऊपर, एंड स्पाइट, और आपकी नफरत से एक जंग जीतनी है, तो आपको एक चीज सीखनी होगी। You must learn to keep strict silence. अपने आप को स्ट्रिक्टली साइलेंस रखना सीखना होगा, though you know you are in the right. इस लाइन का मतलब है अगर तुम्हें मालूम हो कि तुम सही जगह पर खड़े हो, बाकी सब गलत हैं, तब भी तुम्हें एक स्ट्रिक्ट साइलेंस रखनी होगी, तभी तुम एक वर्थवाइल बैटल जीत पाओगे सेल्फिशनेस से और स्पाइट से। तो आगे एक एडवाइस देते हैं, so keep your mental balance. तो अपने दिमाग में एक मेंटल बैलेंस बनाकर रखना when you confronted by a foe. Foe का मतलब होता है दुश्मन। अगर तुम अपने दुश्मन के सामने खड़े हो तो अपने मेंटल बैलेंस को बना के रखना। Be it enemy in ambush और some danger that you know. ये दुश्मन कुछ भी हो सकते हैं, डेंजर हो सकते हैं, जो तुम्हें गुस्सा दिलाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, जो तुम जानते हो अच्छे से। If you are poised and tranquil when all around is strife, लेकिन अगर आप शांत हो, बिल्कुल काम हो, एक पीस मेंटेन करके रखे हुए हो, जबकि आप जानते हो आपके चारों तरफ एक लड़ाई चल रही है, तब भी आप एक शांत दिमाग रखकर बैठे हो, बी एश्योर्ड, तो तुम अश्योर हो जाना that you have mastered the most vital thing in life. तो समझ लेना कि तुमने इस दुनिया में सबसे वाइटल थिंग पर, सबसे वाइटल थिंग पर, सबसे वाइटल थिंग क्या है? दिमाग, उस पर अपना कंट्रोल कायम कर लिया है। अगर आप ऐसी सिचुएशन में भी शांत हो तो, अगर आप ये चीज़ कंट्रोल कर सकते हो तो कुछ भी कंट्रोल कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ ये पोएम आपको समझ में आई होगी और अच्छी लगी होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।